दोस्तों मैं अब सिक्तिवारी एक बार फिर से उस रण के मैदान पर उसी मैदान पर जहां से हम लोग अपनी लगातार अपनी जो सक्तियां हैं अपनी जो हुंकार है वो भरते रहते हैं और उसी रण के छेतर वर आज जो जन्पदी इस तरके जो अथलीट के जो कारक्रेम है वो इस्टार्ट हो गए है तीन दिन का ये जनपती इस्तर का ये आयोजन वो चल रहा है और आज जो बच्चे हैं चाहे वो बालिका वर किए हो या बालक वर किए हो दोनों ही बच्चे आज इस रण के मैदान पर अपना दमखम दिखाने अपना जोर दिखाने इस छेतर में आ चुके हैं और पीछे आपको नज़रा रहे होंगे वो बच्चे भी नज़रा रहे होंगे जो उस रण के छेतर में अपनी दौर करने के लिए चाहे वो रानिंग हो, चाहे वो भाला फेक हो, चाहे वो गोला फेक हो, या किसी भी छेतर में, आप कैरम खेलते हों, चेस खेलते हों, बैटमिंटन खेलते हों, किसी भी छेतर के वो महारती हों, और उस महारती, सारे महारती यहां पे मौदूद हैं, और ये जो आयोजन है, व तो इंटर कॉलेज के बच्चे हैं वो आ चुके हैं चाहे वो बालक वरके के हो दोनों ही बच्चे वो आ चुके हैं और अपना दमखम दिखाने के लिए इस रण के छेतर में और ये ग्राउन की बात की जाए और ये जो आयोजन है पहले मैं उस आयोजन के बारे मता दूँ य ये आयोजन जी आईसी इंटर कॉलेज जो इनके आयोजक हैं वो जी आईसी इंटर कॉलेज वो आयोजन करा रहा है लेकिन ये जो ग्राउंड है वो भागवत पर साथ इंटर कॉलेज एकेडमी का ये ग्राउंड है और इस ग्राउंड पर ये जो खेल के कारकरम है वो स्टार् कापला था क्रिकेट का बीपी सील वहां से इस ग्राउंड की जो न्यू है वो मजबूत हुई थी और वहां से उठते हुए अब ये रल जो है वो रनिंग इस्तर पर तॉल इस्तर पर आगे पर चला है अब वो एथिलीट के आयोजन भी ये वो पिरारंब कर दिये हैं इसके ब रहा है कुछ अधिकारी वर्ग भी आए हुए है कुछ गेस्ट भी आए हुए है अयोजन स्टार्ट हो गया सारे बच्चे खड़े हो चुके हैं और अब ये जो प्रारंब है आगाज है वो प्रारंब हो चला है और चलते हैं आप आईए बेसक आईए देखने के लिए आईए धन्यवार्ट